हेलो एवरीवन, सो आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ FIR के बारे में कि FIR क्या है, FIR कब लिखवाई जाती है और FIR का मतलब क्या है। FIR यानी कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि अगर पुलिस ऑफिसर आपकी FIR नहीं लिखता है तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, आपके पास क्या उपचार है। आज मैं आपको इस वीडियो में यही सब बताने वाली हूँ। सो FIR का जो हिंदी मीनिंग है वो है प्रथम सूचना रिपोर्ट, यानी कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, प्रथम सूचना रिपोर्ट यानी कि crime होने के बाद जो पहली इंफॉर्मेशन दी जाती है उसे FIR कहा जाता है। अब बात करते हैं कि क्या हर crime में FIR लिखवाई जा सकती है या फिर किन किन crime के लिए FIR या फिर किन मैटर्स में FIR लिखवाई जा सकती है। तो जैसे कि मैंने पहले भी अपनी वीडियोस में बताया है कि crime दो टाइप के होते हैं, cognizable offence और non cognizable offence. Cognizable offence यानी कि संज्ञेय अपराध, नॉन cognizable offence यानी कि असंज्ञेय अपराध। यहाँ पर मैं आपको ये एक्सप्लेन करना चाहूँगी कि cognizable offence और नॉन cognizable offence क्या होते हैं, संज्ञेय और असंज्ञेय अपराध क्या होते हैं। संज्ञेय अपराध सीरियस क्राइम्स होते हैं जिसमें पुलिस ऑफिसर आपको बिना वारंट के भी अरेस्ट कर सकती है। इनमें ऐसे क्राइम्स आते हैं जैसे कि murder, rape या जितने भी सीरियस क्राइम्स हैं वो संज्ञेय अपराध होते हैं यानी कि cognizable offence होते हैं। और असंज्ञेय अपराध यानी कि नॉन cognizable offence वो ऑफेंस होते हैं जिसमें बिना वारंट के पुलिस ऑफिसर आपको अरेस्ट नहीं कर सकते, वो उनका और वो बहुत सीरियस नहीं होते हैं, जैसे कि छोटी मोटी लड़ाई या छोटी मोटी जैसे कि छोटे मोटे लड़ाई झगड़ा, तो ऐसे जो तो ऐसे जो क्राइम्स होते हैं वो असंज्ञेय अपराध होते हैं यानी कि नॉन cognizable offence होते हैं। अगर अगर किसी पर्सन के साथ cognizable offence हुआ है तो तुरंत उसकी जानकारी पुलिस को देनी चाहिए, पुलिस को FIR लिखवानी चाहिए यानी कि फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट देनी चाहिए। जैसे ही पुलिस को FIR यानी कि ये इंफॉर्मेशन दी जाती है तो पुलिस अपने FIR रजिस्टर में सेक्शन 154 CRPC के तहत प्रथम सूचना प्रतिवेदन लिखती है। पहली सूचना रिपोर्ट यानी कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो है वो दी जाती है और कौन से पुलिस स्टेशन में आप देंगे ये आप अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में दे सकते हैं। वैसे अगर आप चाहें तो बाहर के पुलिस स्टेशन में यानी कि अदर स्टेट में हैं आप तो वहाँ पर भी दी जा सकती है।
इस बारे में मैं बात करूँगी। इसकी, इस बारे में मैंने पहले भी बताया है कि ऐसी सूचना जो होती है zero FIR कहलाई जाती है। zero FIR यानी कि अगर crime स्पॉट के आसपास के पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट ना दर्ज करवा के बाहर किसी, बाहर के पुलिस स्टेशन में कराई जाती है तो ऐसी रिपोर्ट्स को एफ zero FIR कहते हैं। और नॉर्मली भी लोग यही सोचते हैं कि जहाँ पर crime हुआ है वहीं के आसपास के पुलिस स्टेशन में ही आप जो है FIR लिखवा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, आप दूसरे पुलिस स्टेशन में भी लिखवा सकते हैं। वहाँ पर ये वहाँ पर ये FIR जो लिखवाई जाएगी ये zero police zero FIR लिखवाई जाएगी। पुलिस जो है वो zero FIR लिखेगी। अगर पुलिस को कोई इन्फॉर्मेशन दी गई है या कोई रिपोर्ट की गई है तो उनका काम है कि पुलिस तो उनका तो पुलिस ऑफिसर्स का ये काम है कि रिपोर्ट को लिखा जाए। अगर ये उनके थाना क्षेत्र के बाहर का मैटर है फिर भी पुलिस ऑफिसर्स को ये मैटर लिखना है। और इस तरह के जो FIR होते हैं वो zero FIR होते हैं। अब बात करते हैं कि zero FIR क्या होता है। कभी-कभी ऐसा होता है, अब आप एक्सीडेंट या rape बाहर होते हैं और आप रिपोर्ट जो है वो अपने घर के आसपास के पुलिस स्टेशन में लिखवाते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप जाकर अपनी रिपोर्ट लिखवा सकते हैं और पुलिस ऑफिसर्स जो हैं वो zero FIR लिखवा लिखेंगे। एरिया के अंतर्गत वो crime हुआ है वहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स जो हैं वो आपकी FIR को ट्रांसफ़र कर देंगे। अब बात करते हैं कि किसी पर्सन को कैसे पता चलेगा कि वो cognizable offence है या नॉन cognizable offence है। वैसे तो वैसे तो नॉर्मली पुलिस ऑफिसर्स को पता रहता है कि cognizable offence कौन सा है, नॉन cognizable offence होता है। जब आप अपनी पुलिस जब आप अपनी कंप्लेन पुलिस स्टेशन में करने जाएंगे तो वहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स को पता होता है कि कौन सा ऑफेंस जो है कॉग्निजेबल है और नॉन कौन सा ऑफेंस नॉन कॉग्निजेबल है। पर ऐसे में पर्सन जो है CRPC का 1973 कंडीशन में CRPC का शेड्यूल 01 में पूरी लिस्ट आ जाती है कि कौन सा ऑफेंस कॉग्निजेबल है, कौन सा नॉन कॉग्निजेबल है और उस लिस्ट का डिफाइन किया गया है। अब सपोज करिए पुलिस स्टेशन में कोई पर्सन जाता है और पुलिस को लगता है ये नॉन cognizable offence है, तो ऐसी कंडीशन में पुलिस जो है वो एनसीआर रजिस्टर में FIR लिखेगी, यानी कि नॉन cognizable offence, और पुलिस को लगता है कि ये cognizable offence है तो वो FIR लिखेगी। यहाँ पर नोटिस करने वाली बात है कि पुलिस के पास दो रजिस्टर होते हैं, एनसीआर रजिस्टर और FIR रजिस्टर। रजिस्टर जो है वो है फर्स्ट इनफॉर्मेशन रिपोर्ट, यानी कि जिसमें कॉग्निजेबल ऑफेंसेस को ही दर्ज किया जाता है, नॉन कॉग्निजेबल को नहीं किया जाता। और नॉन कॉग्निजेबल रजिस्टर, उस रजिस्टर में नॉन cognizable ऑफेंसेस को ही दर्ज किया जाता है। तो नॉन cognizable ऑफेंस में क्या होगा कि अगर पर्सन जाता है पुलिस के पास तो वो उसको नोट डाउन करेंगे और उनको एडवाइस करेंगे कि आप जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास जाएं, कोर्ट में जाएं। आप जुडिशियल मजिस्ट नॉन cognizable ऑफेंस में आप जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास जाकर भी अपनी रिपोर्ट लिखवा सकते हैं। और इसके बारे में डिफाइन किया हुआ है सेक्शन टू डी CRPC में परिवार कंप्लेंट शिकायत।